नवरात्रि चल रहा है तो सोचा नवरात्रि के लिए कोई स्पेशल रेसिपी बनाई जाए। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाली है। नमस्ते, स्वागत है आपका Jhuma's Rasoi में। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। चलिए इस रेसिपी को शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए पहले हम एक पैन लेंगे, उसमें डालेंगे करीब हम एक कप sabudana और उसे रोस्ट करेंगे करीब सात से दस मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पे। सात से दस मिनट बाद ये अच्छे से रोस्ट हो चुका है। अब इसे एक प्लेट में उतार लेंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। इसमें करीब आपको दस से पंद्रह मिनट लगेगा ठंडा होने में। उसके बाद हम इसे एक मिक्सर ग्राइंडर में डाल देंगे और इसका एक फ़ाइन पाउडर बना देंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा पाउडर बना है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप में। इसके लिए एक बाउल में हम करीब चार उबले हुए आलू लेंगे और उसको हम अच्छे से ग्रेट करेंगे। सबके सब आलूओं को करना है। एक बार सारे आलू को हम अच्छे से ग्रेट कर ले, उसके बाद इसमें हम कटे हुए मिर्ची डालेंगे, साथ में डालेंगे हम इसमें धनिया, फिर डाल देंगे इसमें हम Sendha Namak और इसमें Jeera powder भी हम डालेंगे ज़रूर। अगर आपको Ingredients के डिटेल्ड लिस्ट चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें sabudana का पाउडर डाल देंगे। इसमें मैं करीब तीन बड़ा चम्मच sabudana का पाउडर यूज़ कर रहा हूँ और फिर इसको हम अच्छे से नीट कर लेंगे और इसका एक बड़ा सा बॉल बना लेंगे हम। अच्छे से नीट करके हमारा बॉल बन चुका है। अब हम दोनों हाथों को तेल से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे और थोड़ा-थोड़ा सा इस बॉल में से लेंगे और इसका एक छोटा-छोटा बॉल बनाते जाएंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं। इसको हम बॉल और टिक्की दोनों शेप में बना रहे हैं। आप चाहे तो इनसे कोई भी शेप बना सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छा लगा तो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हमारे टिक्की और बॉल्स बन के रेडी हो चुके हैं। आप देख ही सकते हैं कि कितने अच्छी तरीके से बने हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप में। अब हम एक पैन लेंगे, उसमें डालेंगे करीब दो टेबलस्पून Refined Oil और उसे गर्म करेंगे क्योंकि हमें बॉल और टिक्कियों को अच्छे से शैलो फ्राई करना है। फिर हम एक के बाद एक टिक्कियाँ डालते जाएंगे और उसे करीब तीन से चार मिनट के लिए हम शैलो फ्राई करेंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पे। एक बार ये सारे अच्छे से शैलो फ्राई हो जाए उसके बाद हम इसको दूसरे साइड पलट देंगे और दूसरे साइड को भी करीब हम दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे कुक करते जाएंगे। दो से तीन मिनट अच्छे से हो जाने के बाद हम इसे एक प्लेट में उतार लेंगे और इसी तरीके से हम बाकी सारे टिक्की और जो बचे हुए बॉल्स थे उनको भी अच्छे से हम शैलो फ्राई कर लेंगे। पहले तीन से चार minute medium to high flame, फिर पलट कर दो से तीन मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पे कुक करना है। उसके बाद हम सारों को उतार के ठंडा होने के लिए रख देंगे। इसमें आपको करीब पाँच से दस मिनट लगेगा, उसके बाद ये ठंडा हो जाएगा अच्छे से। अब एक बड़ा सा बाटी लेंगे, उसमें अपने टिक्कियों को अच्छे से सजाएंगे। चाहिए तो इसमें बॉल्स भी ऐड कर सकते हैं, मैंने इसमें बॉल्स और टिक्कियाँ दोनों दी है। उसके बाद हम इसके ऊपर मीठा दही देंगे। मैंने इसमें मीठा दही का यूज़ किया है क्योंकि अगर हम नॉर्मल दही या खट्टा दही यूज़ करते हैं तो उसमें हमें नमक डालना पड़ेगा और व्रत के टाइम पे हम नॉर्मल नमक का यूज़ नहीं कर सकते, सिर्फ Sendha Namak का यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे Jeera powder और Kashmiri Lal mirch पाउडर।
Kashmiri Lal mirch डाल देने के बाद हम इसमें थोड़ा सा Sendha Namak डाल देंगे और हो गया है हमारा vrat wala dahi vada recipe ready. आपके रेसिपी कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आपको ऐसा नए नए रेसिपीज़ और मिल सके। दही वड़ा तो स्ट्रीट फूड होता है, इसलिए स्ट्रीट फूड का पूरा वो इफेक्ट लाने के लिए मैंने इसमें पेपर बाटी में सर्व किया है। आप चाहे तो डायरेक्ट भी कंज्यूम कर सकते हैं। आपको ये रेसिपी कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। फिर से आपको बता रहा हूँ और डिटेल्स मिल जाएगी आपको Ingredients के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाके ज़रूर चेक कीजिएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द, और हमें बताइएगा ज़रूर आपको कौन सी नई नई रेसिपीज़ देखनी है।